नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Ayodhya पधारे और CM Yogi ने उनका शानदार स्वागत किया। साथ ही PM Modi ने Ayodhya को कई सौगात दी। वहीं राम मंदिर में 22 जनवरी को होने वाले आयोजन को ऐतिहासिक बताया। लेकिन जहां एक तरफ पूरा देश शुभ घड़ी का इंतजार कर रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ akhilesh यादव के साथ साथ विपक्षी गठबंधन इंडिया के नेता इस आयोजन को लेकर जिस तरह के बयान दे रहे हैं, उससे विपक्षी खेमे की असमंजस दुविधा साफ नजर आ रही है। ऐसे में सवाल उठता है कि राम मंदिर को लेकर क्या है विपक्ष का रुख। इसी पर आज चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
तो विपक्षी खेमे में ये कैसी असमंजस छाई हुई है राम मंदिर को लेकर?
देखिए, विपक्षी खेमे में असमंजस जो है वो असमंजस नहीं कहा जा सकता, वैचारिक भ्रम कहा जा सकता है। जिस तरीके से इन लोगों के अंदर वैचारिकता खत्म हो चुकी है, उसमें तो यही कहा जा सकता है कि अभी विपक्षी पार्टियां यानी कि इंडी अलायंस जो बना है 28 दलों का, उसमें से कम से कम 18 ऐसे नेता हैं जिनको Ayodhya के इर्द गिर्द जाने नहीं देना चाहिए। बिल्कुल नो एंट्री का बोर्ड लगा देना चाहिए, क्योंकि इन लोगों ने जिस तरीके से Ayodhya को बदनाम करने के लिए नई नई साजिश बनाई है, जो पूरे मुद्दे को भटकाने की कोशिश कर रहे हैं, उसकी माफी नहीं हो सकती। अगर akhilesh यादव की बात करते हैं, akhilesh यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं।
जी सर।
इनको उत्तर प्रदेश की राजनीति करनी है। उत्तर प्रदेश इतने सालों तक वो एक काम नहीं कर पाए कि फैजाबाद का नाम बदल के Ayodhya कर दे, क्योंकि Ayodhya तो पहले से ही नाम था, जिला जो है फैजाबाद रखा गया था।
जी सर।
अब क्या akhilesh यादव या फिर उत्तर प्रदेश के दूसरे जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, बसपा सपा के अलावा कांग्रेस की भी सरकारें रही, इन लोगों के दिमाग में कभी नहीं आया कि जो भगवान राम की नगरी है, जो पूरी दुनिया में भगवान राम के लिए जाना जाता है, वो अगर किसी जिला तहसील की बात की जाए तो वहां पर फैजाबाद जिला में आएगा। ये कैसे दुर्भावनाग्रस्त बातें हैं इन लोगों के लिए, क्योंकि इसके अंदर डर इस बात का है कि इन लोगों को लगता है कि अगर किसी मुस्लिम नाम को परिवर्तित किया गया तो यहाँ के मुसलमान नाराज हो जाएंगे। दुनिया की कोई भी ऐसी सभ्यता, कोई भी ऐसा देश नहीं है जो आक्रांताओं को इतना ग्लैमराइज किया है, ग्लोरी प्रदान किया है, इसको इतने बड़े-बड़े तमगे दिए हैं। हिंदुस्तान ही ऐसा है जहां पर ये अपीजमेंट पॉलिसी, ये अपीजमेंट पॉलिटिक्स जिस तरीके से हावी रही, तुष्टिकरण की राजनीति, उसी का परिणाम है कि आज भी हम आक्रांताओं के नाम पर इतने शहरों का, इतने बड़े-बड़े जगहों का नाम रखते हैं। और ये भारतीय जनता पार्टी ने किया, बौखलाहट इनको इस बात के लिए भी है। यही नहीं, एक एक करके अगर देखा जाए, नाम बदलने की बात जो होती है उससे यहाँ के मुसलमान चिढ़े रहते हैं, लेकिन उनको ये समझना चाहिए कि अगर वो हिंदुस्तान में रह रहे हैं तो क्या कभी भी किसी भी देश में रहने वाले लोग, धर्म कोई भी हो, वो अपने देश पर अत्याचार करने वाले लोगों को सिर्फ धर्म के आधार पर अपने आदर्श बना सकते हैं? जैसा कि यहाँ के मुसलमानों ने औरंगजेब को बनाया, यहाँ के मुसलमानों ने मोहम्मद गौरी गजनी को बनाया।
जी सर।
ये गौरी गजनी तो पाकिस्तान में मिसाइल का नाम रखता है, लेकिन हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये समझना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य की बात यही है कि ये लोग जो पॉलिटिशियन है विपक्षी पार्टियों के, उनका एजेंडा एक ही रहता है, मुसलमानों को खुश करो। किसी भी स्टेट में जो रीजनल पार्टी बनी है उनकी भी मुस्लिम अपीजमेंट पॉलिटिक्स रही है। AKhileshYadav भी उसी आधार पर राजनीति करते हैं, राजद में लालू यादव भी उसी आधार पर राजनीति करते हैं, और कांग्रेस तो इन सब के लिए जड़ का काम करती रही, क्योंकि वो जड़ है और ये पार्टियां तना है उसकी, जिसके आधार पर इन लोगों ने सोचा कांग्रेस से अगर मुसलमानों को छीनना है तो हमें आपस में कंपटीट करना पड़ेगा कि सबसे बड़ा मुस्लिम समर्थक कौन है। अब आज की बात देखिए, आज हिंदुस्तान के लिए एक गौरवशाली दिन था। 22 तारीख को ये ऐतिहासिक फैसला होगा, 22 तारीख को इतिहास रचे जाएंगे। लेकिन आज उसकी शुरुआत हुई है। PM Modi ने जिस तरीके से कनेक्टिविटी पैदा की है वहां पर Ayodhya में, जो 16,000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने की बात कही है, ये इतनी योजनाएं और जो कनेक्टिविटी बढ़ाई है Ayodhya के लिए, उसकी सराहना इन लोगों को करनी चाहिए कि आज यहां पर जो भगवान श्री राम के लिए सरकार ने किया उसमें कोई भी नीम मेख नहीं निकाला जा सकता, कोई भी गलतियां नहीं ढूंढी जा सकती है।
जी
लेकिन अगर आपको राजनीति करनी है तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बोल सकते हैं, भारतीय जनता पार्टी की आलोचना कर सकते हैं, और वो दूसरे आधार पर, न कि हिंदुत्व के आधार पर, भगवान राम के आधार पर। लेकिन इन लोगों की मानसिकता क्या है? AKhileshYadav, जिनकी पार्टी के कई नेता ऐसे हैं जो कि भगवान श्री राम के ऊपर ही सवाल उठाते हैं। कांग्रेस के कई नेता ऐसे हैं जिन्होंने बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद जब भगवान श्री राम के मंदिर की बात हो रही थी, सुप्रीम कोर्ट तक में सवाल उठाया भगवान श्री राम के ऊपर कि ये कैसे मान लें कि यहीं पर भगवान श्री राम प्रकट हुए थे, ये यही वही Ayodhya नगरी है जिसकी रामायण में जिसका जिक्र किया गया है। तो ये लोग वैसे ही लोग हैं जो कि अपने धर्म के होते हुए अपने धर्म के घाती कहे जा सकते हैं। और खतरनाक वो होता है जो अगर दिखाई पड़ रहा है कि वो शत्रु है तो उससे तो लोग सावधान हो जाते हैं, लेकिन मित्र बन के शत्रु की तरह जो काम करता है वो घाती कहलाता है। उसके बारे में धीरे-धीरे जानकारी होती है और इन लोगों के बारे में भी लोगों को जानकारी धीरे-धीरे हुई कि ये तो ऐसे लोग हैं जो भारत पर आक्रमण करने वाले लोगों के साथ देने वाले उस समय के जैसे थे, मीरजाफर जैसे लोग, जयचंद जैसे लोग, इन लोगों के कैटेगरी में हैं जिसने हमारे देश के साथ हमेशा गद्दारी ही की है। अब सवाल ये उठता है कि भव्य राम मंदिर बनाने के विरोध में कौन है? अब ये लोग सीधे तौर पर विरोध नहीं कर सकते क्योंकि इनको पता है कि अगर सीधे तौर पर विरोध कर दिए तो हमारे जो छोटे-मोटे और जो बचे हुए समर्थक हैं वो भी नाराज हो जाएंगे। तो ये तरीका क्या अपनाते हैं इसके लिए? इसके लिए तरीका अपनाएंगे कि अलग-अलग मुद्दे को उसमें जोड़ो और ये भटकाने की कोशिश करो कि देश के लोगों को रोजगार चाहिए, देश के लोगों को विकास चाहिए, देश के लोग मंदिर के मुद्दे पर राजनीति नहीं करना चाहते हैं, देश के लोगों को सपोर्ट चाहिए तो उनको अपने आधार पर उनके जीवन में सुधार चाहिए।
जी सर।
अब जीवन में सुधार के लिए विकास की जरूरत होती है और अगर विकास की बात जब होती है तो आप विकास पे चर्चा कर लो।
जी सर।
जब आप बोल रहे हो कि प्रधानमंत्री मोदी की सरकार में या भारतीय जनता पार्टी के जो पिछले नौ सालों से सरकार है उस सरकार में विकास नहीं हुआ, तो आपको उस सरकार से पहले की सरकारों से तुलना करनी पड़ेगी, क्योंकि विकास कोई शून्य में पैदा नहीं होता, ये कंपैरेटिव होता है।
जी।
अगर पहले से दस परसेंट हुआ है तो अचानक से नब्बे परसेंट उसको नहीं किया जा सकता, लेकिन आपको तुलना करनी पड़ेगी कि विकास और लोगों को रोजगार देने की जो व्यवस्था की गई या लोगों को गरीबों के लिए योजनाएं चली उसका फायदा देने की बात की गई, तो उसमें आपको कंपैरिजन करना पड़ेगा कि पहले की सरकारों ने क्या किया। क्या किसी सरकार ने यह सोचा था कि आज जो वहां पर मिडिल मैन की भूमिकाएं हैं, कल होकर वो खत्म हो जाएगी, कांग्रेसियों ने नहीं सोचा। समाजवादी पार्टी की सरकार की तो बात ही छोड़ दीजिए, क्योंकि AKhileshYadav हों या मुलायम सिंह यादव हों, इन लोगों ने इसके बारे में सोचना ही छोड़ दिया था। इनको केवल और केवल सत्ता चाहिए थी और सत्ता का भोग कर लिए, इसलिए आज जनता उनकी असलियत को समझ चुकी है।
जी सर।
लेकिन जहां तक Ayodhya की बात है, भगवान राम के मंदिर की बात है, तो कम से कम अभी जो विपक्षी पार्टियां हैं उसके सत्रह अठारह ऐसे नेता हैं जिनको Ayodhya के आसपास जाने पर रोक लगाने देनी चाहिए। उसमें सबसे ऊपर ये नेहरू गांधी खानदान का नाम आता है, जिसमें प्रियंका वाड्रा, सोनिया गांधी और राहुल गांधी हैं।
जी सर।
इन लोगों को अधिकार ही नहीं दिया जाना चाहिए कि आप Ayodhya के आसपास जाएं, क्योंकि Ayodhya में अगर इतने सालों तक भगवान श्री राम को टेंट में रखा गया, मंदिर नहीं बन पाया, तो उसमें सबसे बड़ी भूमिका इन्हीं की है। उसके बाद ये मुलायम सिंह यादव के परिवार का नाम आता है, जिसमें AKhileshYadav है। AKhileshYadav के अभी एक बड़े करीबी नेता है स्वामी प्रसाद मौर्य। इन लोगों को तो उसके आसपास भटकने नहीं देना चाहिए। अगर उस दायरे में भी आ जाए तो इनको खदेड़ खदेड़ कर भगा दे वहां की जनता, क्योंकि संविधान उनको नहीं रोक सकती, कानून नहीं रोक सकता है। तो वहां के लोगों को इनके विरोध में उठना चाहिए, हिंदुस्तान के लोगों को उठना चाहिए कि जैसे ही ये लोग उसके आसपास आए, गो बैक के नारे लगाओ, बताओ कि आपको अधिकार नहीं है इस जगह पर आने का। ये व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि इन लोगों ने विश्वासघात किया है। अब उद्धव ठाकरे की पार्टी, जो कभी हिंदुत्व की पार्टी कही जाती थी, आज उद्धव ठाकरे हो या संजय राउत हो, इन दोनों नेताओं के हर एक स्टेटमेंट को देखिए जिसमें वो कोशिश करेंगे कि ये जो आयोजन हो रहा है ये भारतीय जनता पार्टी का आयोजन है, ये हिंदुओं का आयोजन नहीं है। ये लार्ज कॉन्स्पिरेसी जो हिंदुस्तान के अंदर होती रही है कि जब हिंदुओं की बात हो तो जातियों की बात कर लो, जब हिंदुओं की बात हो तो कहीं ना कहीं कोई कम्युनिटी को इसमें शामिल कर दो, और जब मुसलमानों की बात हो तो इसमें कहीं भी जात पात मत लाओ, सिया सुन्नी मत लाओ, मजहब की बात करो, एकता की बात करो, इसमें पसमांदा मुसलमानों की बात ना करो, इसके अंदर की जातियों की बात ना करो। ये डिवाइड एंड रूल के जो पॉलिसी अंग्रेजों ने सिखा के गया था यहाँ से, वो कांग्रेस ने आगे ढोया और उसके बाद ये रीजनल पार्टियां ढो रही है। इसलिए सबसे पहले सत्रह अठारह उन नेताओं को एंट्री करने पर बैन लगा देनी चाहिए जिसने कभी भी राम मंदिर का विरोध किया, जिसने कभी भी हिंदुत्व के खिलाफ बात की है। और अब यही होने वाला है, क्योंकि सरकार अगर नहीं करेगी तो यहाँ की जनता ये काम करेगी। इन लोगों के एंट्री पर अनऑफिशियली प्रतिबंध लगा दिया जाएगा।
धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
राम मंदिर के उभरते स्वरूप से विपक्ष की टेंशन बढ़ने लगी है। जैसे जैसे राम मंदिर के प्रतिष्ठा समारोह की तारीख नजदीक आ रही है, विपक्षी नेताओं के सीने में सांप लौट रहे हैं और इन सब का कारण है तुष्टीकरण की राजनीति। विपक्षी दलों को डर है कहीं बचा कुचा वोट बैंक भी न खिसक जाए। किस्सा यूपी का मैं फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।